नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत है आपका Drishti Teaching Exams में। आज हम लोग बात करेंगे बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के ही एक अन्य महत्वपूर्ण बिंदु को लेकर। कक्षा में ये बिंदु आपके सामने आता है जब अब हम अभिवृद्धि एवं विकास को लेकर पढ़ रहे होते हैं, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट को लेकर पढ़ रहे होते हैं। तो विकास के क्रम में ही पढ़ते समय जब हम विभिन्न अवस्थाओं में जो बालक का विकास है, चाहे शैशवावस्था की बात हो, बाल्यावस्था की बात हो, किशोरावस्था की बात हो, प्रौढ़ावस्था की बात हो, जब हम इन अवस्थाओं के अनुसार विकास को देख रहे होते हैं उस समय ये बिंदु आपके सामने आता है कि विभिन्न अवस्थाओं में जैसे उस आयु की कुछ मांग होगी ना, उस आयु की मांग जो है यानी कि उस आयु वर्ग की क्या विशेषताएं हैं और उन विशेषताओं के अनुसार, उन विशेषताओं को ध्यान में रखते हुए उस आयु वर्ग के लिए शिक्षा का स्वरूप कैसा होना चाहिए। तो उसी में आज हम लोग बात कर लेंगे कि विभिन्न अवस्थाओं में शिक्षा का स्वरूप। तो जैसे शैशवावस्था की बात है उसमें हम बात कर लेंगे, बाल्यावस्था की बात है उसमें हम बात कर लेंगे, किशोरावस्था की बात है उसमें हम बात कर लेंगे। आपको मुख्य रूप से जब आप CTET की परीक्षा में बैठने वाले होते हैं तो आपको ध्यान किसका रखना होता है, शैशवावस्था और बाल्यावस्था। ये बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि आप अनुमान कीजिए जो आयु वर्ग है, यदि आप उस आयु वर्ग को देखेंगे कि 6 से 12 वर्ष वाला बाल्यावस्था तक जब हम जाएंगे, अभी मैं एक सामान्य रूप में बात कर रहा हूं, मतलब ये अंदर जाके वर्गीकरण नहीं देखना है अभी कि बालिकाओं के संदर्भ में बात करेंगे सर तो वो 6 से 10 वर्ष है, वो सब नहीं, अभी केवल हम बात कर रहे हैं वो जो अनोखा काल है बाल्यावस्था वाला, अधिगम के दृष्टिकोण से बात करते हैं उसको कहा जाता है वो अनोखा काल है। जैसे शैशवावस्था को कहा जाता है आदर्श काल है ये बालक के अधिगम का। तो उसी में शैशवावस्था में शिक्षा का स्वरूप कैसा होना चाहिए, बाल्यावस्था में शिक्षा का स्वरूप कैसा होना चाहिए और किशोरावस्था में शिक्षा का स्वरूप कैसा होना चाहिए, इन तीन बिंदुओं को लेकर हम बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात कर लेंगे शैशवावस्था के बारे में। शैशवावस्था, अब यदि आपको आयु वर्ग ध्यान रखना हो तो आप क्या कहेंगे, जैसे जन्म से 5 वर्ष तक का, जन्म से 5 वर्ष तक का। अब इस समय के बालक को आप देखेंगे तो हमने चूंकि पहले समाजीकरण के बिंदु को लेकर बात की है तो उसके समाजीकरण वाली प्रक्रिया चल रही है। ये आप ध्यान रखेंगे कि उसके जो हम कहते हैं प्राथमिक अभिकर्ता है, या आप कह लीजिए कि उसका जो समाजीकरण का प्राथमिक चरण है वो कहाँ संपादित हो रहा है, घर के अंदर संपादित हुआ है। उसी क्रम में अब हमको ध्यान रखना है शिक्षा के स्वरूप को लेकर। तो एक बात, जैसे बालक की जो मूल प्रवृत्तियां होती हैं, आप पाएंगे कि इस अवस्था का जो बालक है, जैसे ही उसे भाषा का ज्ञान होता है, परिवार के अंदर जो वो सामान्य भाषा सीख लेता है, अपनी बात को कहना सीख जाता है, तो उस आयु वर्ग में क्या होता है, आप देखेंगे कि उसकी जिज्ञासाएं बहुत होती हैं, वो प्रश्न बहुत पूछता है, साथ ही उसकी कुछ ऐसी मूल प्रवृत्तियां होती हैं, जैसे मूल प्रवृत्तियां जन्मजात होती हैं और मूल प्रवृत्तियों के साथ में एक संवेग जुड़ा होता है। हम आगे चलकर इसको विस्तार से बात करेंगे कक्षा में, जब हम इमोशंस को लेकर बात कर रहे होंगे, सेंटिमेंट को लेकर बात कर रहे होंगे, तब ये बिंदु पुनः आएगा आपके सामने। तो उसकी जो मूल प्रवृत्तियां हैं उनको प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। क्या कहेंगे, एक विशेषता या एक आप ये कह लीजिए कि शिक्षा का स्वरूप शैशवावस्था में कैसा होना चाहिए, मूल प्रवृत्तियों को प्रोत्साहन, मूल प्रवृत्तियों को प्रोत्साहन। यदि आप देखेंगे इसके जो दीर्घकालिक परिणाम हैं, जब बालक का व्यक्तित्व बनता है, जब आपने सुना होगा, मैंने कई बार आपसे चर्चा भी की है कि हम कहते हैं कि ये अंतर्मुखी है, हम कहते हैं ये बहिर्मुखी है, इंट्रोवर्ट एक्सट्रोवर्ट वाली बात आती है। तो इंट्रोवर्ट जो बालक रह जाता है, या हम कहते हैं कि बालक का व्यक्तित्व अंतर्मुखी है, ये बालक अंतर्मुखी है, ये शर्मीला है, शाय है, अपनी बातें नहीं कह पाता, अपनी बातें सहज रूप में नहीं रख पाता, या अनजान लोगों के साथ में जल्दी से नहीं घुल मिल पाता, समूह में अपनी बात नहीं रखता है स्वतंत्र रूप से। कई आपको अलग अलग तरीके मिल जाएंगे, अलग अलग प्रकार देखने को मिलेंगे, अलग अलग विशेषताएं देखने को मिल जाएंगी, जिसको सहज ही हम कह देते हैं क्या है, ये इंट्रोवर्ट है, ये इंट्रोवर्ट है। तो हमने पहले भी कक्षा में ये बात की है कि जिस बालक की मूल प्रवृत्तियों को, जैसे कोई बालक है, उसकी मूल प्रवृत्ति क्या है, वो उसकी बेसिक इंस्टिंक्ट ये है कि उसे हर बात के पीछे क्वेश्चन मार्क लगाना है, उसे हर बात में क्यों लगाना है कि क्यों। वास्तव में जैसे उससे कहा गया कि हमेशा सच बोलना चाहिए, झूठ नहीं बोलना चाहिए, वो कहेगा क्यों, तर्क दीजिए क्यों। ये होती है। आप देखेंगे जो शैशवावस्था का बालक है वो सहज ही उसके प्रश्न बहुत होते हैं, ये बाल्यावस्था तक ये व्यवस्था जारी रहती है, उसके प्रश्न बहुत होते हैं, तो वो हर बात में क्यों लगाएगा। या बालक की मूल प्रवृत्ति है, जैसे हमारी मूल प्रवृत्ति क्या होती है, जैसे प्यास लगी तो पानी खोजना है, हमें भूख लगी तो हमें भोजन खोजना है, हमें भोजन की तलाश होती है। जब बालक बोलना नहीं जानता है, जब बालक अपनी बातों को, अपने विचार, अपनी भावनाओं को संप्रेषित करना नहीं जानता है, तो उसके पास केवल एक क्रिया होती है, वो क्या करता है, वो रोता है। आप छोटे बच्चे को देखेंगे जो बोलना नहीं जानता, जो अपनी बेसिक नीड के लिए भी अपने परिवार पर, अपने अभिभावकों पर, माता पिता पर निर्भर है। जिस बालक का अभी जन्म हुआ, आप देखेंगे कि उसको केवल क्रंदन आता है, उसकी एक ही अभिव्यक्ति है अभी अपनी सारी आवश्यकताओं के लिए। उसको भूख लगी हो, प्यास लगी हो, शरीर में कोई पीड़ा हो, कहीं दर्द हो, उसको एक ही अभी अभिव्यक्ति आती है, क्या? वो क्रंदन करता है, वो रोता है। लेकिन जैसे जैसे वो धीरे धीरे बड़ा होगा, जैसे जैसे उसकी आयु में वृद्धि होगी, तो विकास की प्रक्रिया चलेगी। अब समानांतर रूप से समाजीकरण की प्रक्रिया आरंभ हो चुकी है, बालक के सोशलाइजेशन का प्रोसेस शुरू हो चुका है, वो प्रक्रिया आरंभ है। अब क्या होगा कि उसकी कुछ मूल प्रवृत्तियां होंगी जो जन्मजात होंगी, तो बालक की मूल प्रवृत्तियों को प्रोत्साहन दिया जाना चाहिए। एक बात तो ये आपको ध्यान रखनी है। फिर हमने जैसे जिज्ञासा को लेकर बात की कि बालक की जिज्ञासा बहुत होंगी, उसके प्रश्न बहुत होंगे, वो हर बात में प्रश्न पूछेगा। उसने देखा कि माताजी को ऑफिस जाना है, पिताजी को ऑफिस जाना है, ऑफिस क्यों जाते हैं, आप ऑफिस क्यों जा रहे हो, बात समझ पाए, आप ऑफिस क्यों जा रहे हो। बच्चे ने टीवी में देखा, उसने देख लिया कि कोई कह रहा है कि सबको एक दिन मर जाना है। अब वो सबसे पूछ रहा है, माताजी कब मेरा मरेंगे, पिताजी कब मरेंगे, मैं कब मरूंगा, दादाजी कब मरेंगे, या बाकियों के बारे में है क्या, यानी कि उसकी जिज्ञासा। तो दूसरा बिंदु आपको ये ध्यान रखना है, ये भी बालक के व्यक्तित्व में फिर अपना योगदान देता है कि जिज्ञासा की संतुष्टि, जिज्ञासा की संतुष्टि होना ये बहुत महत्वपूर्ण है। ये दोनों बातें उसके व्यक्तित्व में प्रभाव डालती हैं, उसके व्यक्तित्व के निर्माण में अपनी भूमिका निभाती हैं। जैसे बालक को आत्म प्रदर्शन के लिए <clears throat> बालक ने कहा, जैसे बालक की कोई इच्छा हुई, जैसे कि मैं आपको कोई गतिविधि है कि जैसे देखो बड़े पापा कैसे चलते हैं, ताऊ जी कैसे चलते हैं, दादाजी कैसे चलते हैं, मैं चल के दिखाऊं, उनकी नकल करके दिखाना, इस अवस्था में बच्चे अक्सर ये करते हैं। यानी कि उसे आत्म प्रदर्शन का अवसर देना चाहिए, क्योंकि आप ध्यान रखिए कि उसके यदि बिल्कुल शुरुआती शिक्षक की बात करें तो कौन है, परिवार के अंदर एक पहला जो चरण है, प्राथमिक चरण है समाजीकरण की, वो पूरी प्रक्रिया परिवार के अंदर संपादित हो रही है, तो उसको आत्म प्रदर्शन का अवसर देना चाहिए। ये बात ध्यान रखनी है एक आपको, क्या कहेंगे, आत्म प्रदर्शन का अवसर, ये बिंदु भी उसके व्यक्तित्व के निर्माण में अपनी भूमिका निभाता है। बालक के अंदर आत्मविश्वास की कमी हो जाती है यदि बालक को आत्म प्रदर्शन का अवसर नहीं दिया जाता। एक बालक है, जिज्ञासावत, एकदम संवेगों से भरा हुआ है, बहुत ज़्यादा संवेग है, संवेग का आधिक्य है, इमोशन का आधिक्य है। अब ऐसे में वो कोई के बात कहता है कि मैं ये करके दिखाऊं, बच्चे ने कोई नई चीज़ सीखी, वो तुरंत क्या करेगा, उसका प्रदर्शन करना चाहेगा। और प्रदर्शन करके होता क्या है वास्तव में, उसके पीछे ये कारण होता है कि वो अपने आसपास के लोगों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करना चाहता है कि मेरी तरफ भी ध्यान दो, मैं भी एग्जिस्ट करता हूँ, मेरा भी अस्तित्व है। अब ऐसे में दो विकल्प हैं, या तो बालक को एकदम चुप करा दिया जाए, बालक को एकदम डांट दिया जाए, क्या फालतू की बात कर रहे हो, क्या होगा इससे, देख रखा है हमने, सब जानते हैं हम, इससे क्या होगा, उसके आत्मसम्मान में तो कमी आएगी ही आएगी, उसके आत्मविश्वास में भी कमी आएगी। और जब जब उसको यही चीजें यदि निरंतर जारी रही, उसको आत्म प्रदर्शन का अवसर नहीं दिया गया, तो क्या होगा कि वो धीरे धीरे अपनी उन जो संवेग है उसके उनको दबाता जाएगा, और जब वो उनको दबाता जाएगा तो फिर वो इस चीज का आदी हो जाएगा। फिर उसके अंदर कोई भी विचार आए, कोई भी बात आए, वो उसका प्रदर्शन करने के लिए कहेगा ही नहीं। ये भी अपनी भूमिका निभाती है बालक के व्यक्तित्व में। हम कहते हैं कि ये जो अंतर्मुखी है ये भी एक कारण होता है। बिंदु स्पष्ट हुआ। अब शिक्षा के संदर्भ में ये ध्यान रखें कि बालक को, इस अवस्था के बालक को जो जन्म से पांच वर्ष का है, उसको शिक्षा कैसी दी जानी चाहिए। उसके शिक्षा के लिए ये आवश्यक है कि उसको जो चीजें पढ़ाई जाएं, वो पढ़ाई जाने वाली जो विषय वस्तु है, उसको सिखाई जाने वाली जो विषय वस्तु है, उसमें उसकी रुचि आनी चाहिए। ये बाल्यावस्था तक भी ये बिंदु जारी रहेगा। बालक की रुचि होनी चाहिए, यानी कि बालक को आप जबरदस्ती या जबरन उसको अधिगम नहीं करा सकते। अधिगम के दृष्टिकोण से यदि हम बात करें, जो शैशवावस्था है इसको आदर्श कहा जाता है। कैसी अवस्था है अधिगम के लिए? आदर्श अवस्था है ये शैशवावस्था। तो यहां उसको पाठ्यक्रम में रुचि होनी चाहिए, पाठ्यक्रम का रुचिकर होना ये आवश्यक है। शैशवावस्था में शिक्षा के स्वरूप के लिए ध्यान रखना है हमें कि बालक का जो पाठ्यक्रम है वो ऐसा होना चाहिए जिसमें बालक की रुचि आए। दूसरा एक इसी से जुड़ा हुआ महत्वपूर्ण बिंदु यह है कि जब बालक को सिखाया जाए तो उसको क्रिया के द्वारा सिखाया जाए और खेल द्वारा शिक्षा दी जाए। क्रिया तथा खेल द्वारा शिक्षा, या बालक का जो शिक्षण का कार्य संपादित किया जाए, वो परिवार के अंदर भी हो सकता है, वो जब वो शुरुआती दौर में विद्यालय पहुंचेगा, जैसे आप देखते होंगे प्ले वे स्कूल जो होते हैं, उन प्ले स्कूल में क्या होता है कि बालक को खेल के माध्यम से सिखाया जाता है। वर्तमान में तो चीज़ें बहुत सुविधाएं हैं, बहुत अधिक सुविधाएं हैं अभी कि बालक खेल खेल में सीख लेता है। अब वो जो सारी चीज़ें हैं, वो जो पद्धति है इस अवस्था के बालकों के शिक्षण की, वो बनी कैसे, उसका विकास कैसे हुआ? क्योंकि ये देखा गया कि इस अवस्था के जो बालक हैं, यदि उनकी उस विषय वस्तु में रुचि है, यदि उन बालकों की उस पाठ्यक्रम में रुचि है, और पाठ्यक्रम में रुचि लाने के लिए क्या आवश्यक है कि उसको खेल के माध्यम से सिखाया जाए, उसको किसी गतिविधि के माध्यम से सिखाया जाए। बात समझ आ रही है यहाँ तक कि? तो शिक्षा का स्वरूप कैसा होना चाहिए कि क्रिया तथा खेल द्वारा शिक्षा दी जानी चाहिए। फिर एक आप कह लीजिए इसी अवस्था में, शैशवावस्था में अच्छी आदतों के निर्माण के लिए, निर्माण के लिए अवसर दिए जाने चाहिए। आप देखेंगे इसी अवस्था में एक बिंदु आप ये ध्यान रखेंगे, नैतिक एवं चारित्रिक विकास के लिए, चारित्रिक विकास के लिए शिक्षा दी जानी चाहिए, शिक्षा दी जानी चाहिए, शिक्षा दी जानी चाहिए। यहाँ एक बात ध्यान रखनी है कि इस अवस्था में बालक को किसी भी प्रकार का भय नहीं होना चाहिए। यदि बालक किसी प्रकार के आघात से भयभीत है, यदि बालक को ये डर है कि यदि मैंने यह कार्य नहीं किया तो मुझे क्या होगा, डांट पड़ेगी या मुझे माता पिता या अभिभावक में से परिवार का कोई भी सदस्य मुझे डांट देगा या मुझे पिटाई हो सकती है मेरी, ऐसे में उसके द्वारा जो चीजें सीखी जाएंगी वो जबरन होंगी, यानी कि वहां वास्तविक अधिगम नहीं होगा। तो एक बिंदु, एक अंतिम बिंदु आप ये कह सकते हैं, क्या ध्यान रखना है, भय तथा दंड से दूर रखना, भय तथा दंड से दूर रखना। बालक यदि भयभीत होगा, इसको आप कई संदर्भ में समझ सकते हैं। यदि बालक परिवार के किसी सदस्य से भयभीत रहता है, बालक को भय है परिवार के किसी सदस्य से, तब क्या होगा कि वो अपनी बातें अभिव्यक्त नहीं करेगा, अपने विचार अभिव्यक्त नहीं करेगा। उसको यदि आत्म प्रदर्शन के लिए वो कोई बात कहना चाहता है, आत्म प्रदर्शन करना चाहता है किसी गतिविधि के द्वारा, किसी क्रिया के द्वारा, वो भी नहीं करेगा। यदि उसका कोई प्रश्न है, उसकी कोई जिज्ञासा है, तो वो अपने प्रश्न को भी अभिव्यक्त नहीं करेगा, अपनी जिज्ञासा को भी अभिव्यक्त नहीं करेगा। और यदि उसकी जिज्ञासा अभिव्यक्त नहीं हुई, उसकी जिज्ञासा की संतुष्टि नहीं हुई, ऐसे में क्या होगा, ये सारी चीजें जाके जुड़ जाएंगी कहाँ, बालक के व्यक्तित्व के विकास में, यानी कि बालक के व्यक्तित्व का जो विकास है वो इससे प्रभावित होगा। और किस तरह प्रभावित होगा, हम कहेंगे प्रतिकूल रूप से प्रभावित होगा। बिंदु स्पष्ट हुआ। तो हमें शैशवावस्था में शिक्षण के जो स्वरूप हैं उनमें ये बातें ध्यान रखनी है कि इस अवस्था में शिक्षा का स्वरूप कैसा होना चाहिए। बात समझ आ गई। अधिगम के दृष्टिकोण से ध्यान रखना है कि अधिगम की अवस्था ये कैसी है, इसे आदर्श अवस्था कहा जाता है। बात समझ में आई होगी यहां तक कि। अब यदि हम बाल्यावस्था की बात करें, बाल्यावस्था। यदि सामान्य एकदम आयु वर्ग आपको ध्यान रखना हो तो आप ध्यान रखेंगे 6 से 12 वर्ष। और अधिगम की अवस्था में इसको कहा जाता है कि ये अनोखा काल है, अनोखा काल है। यही वो अवस्था है जब बालक शारीरिक विकास और बालक के मानसिक विकास के दृष्टिकोण से ये अवस्था बहुत महत्वपूर्ण है। मैंने आपसे कई बार कक्षा में ये बात कही है कि बालक इस अवस्था में आप कह लीजिए एक ब्लैंक पेपर है, एक कोरी स्लेट है, उस पर जो लिख दिया जाएगा वो परमानेंट रहेगा, वो परमानेंट रहेगा। यदि इस अवस्था में बालक को मानसिक रूप से कोई आघात पहुंचा है तो वो उसके साथ जीवन पर्यंत रहने वाला है। बात समझ पाए? तो इस बाल्य अवस्था में शिक्षा का स्वरूप कैसा होना चाहिए, तो इसमें शारीरिक विकास पर ध्यान, शारीरिक विकास पर ध्यान, क्योंकि विकास के क्रम में एक पक्ष यदि प्रभावित होता है तो उसका प्रभाव बालक के दूसरे पक्ष पर भी परिलक्षित होता है, दूसरे पक्ष पर भी दिखाई देता है। यदि बालक शारीरिक रूप से उसका विकास प्रभावित हुआ है, बालक का शारीरिक विकास प्रभावित हुआ है, तो उसका प्रभाव बालक के मानसिक विकास पर भी दिखाई देगा, उसका प्रभाव बालक के व्यक्तित्व पर भी दिखाई देगा। बालक के आत्मविश्वास में कमी है या जैसे भी रहे, लेकिन उसका प्रभाव विकास के क्रम में दूसरे पक्ष पर दिखाई अवश्य देगा। तो क्या करना है इस समय शिक्षा का स्वरूप कि बालक के शारीरिक विकास पर ध्यान देना है। बालक के हम कहें मानसिक स्तर की बात आ जाए कि मानसिक स्तर और वातावरण का ध्यान रखना है, वातावरण का ध्यान। इस अवस्था में बालक के भाषा का विकास पर ध्यान देना है, भाषा विकास पर, भाषा विकास पर ध्यान देना है। बिंदु स्पष्ट हुआ। यहां भी वही बात ध्यान रखनी है कि जब शिक्षण की बात आएगी बालक के, तो पाठ्यक्रम कैसा होना चाहिए? पाठ्यक्रम रुचिकर होना चाहिए, जिस पाठ्यक्रम में बालक की रुचि आए। क्या कहेंगे कि शिक्षण विधि रुचिकर हो, शिक्षण विधि रुचिकर हो, बालक को क्रिया के द्वारा, बालक को खेल के द्वारा शिक्षा दी जाए, खेल तथा क्रिया द्वारा शिक्षा। जो बालक की जिज्ञासाएं हैं उन जिज्ञासाओं को प्रोत्साहन, या आप कह सकते हैं जिज्ञासा प्रवृत्ति को प्रोत्साहन, जिज्ञासा प्रवृत्ति को प्रोत्साहन। यदि बालक की कोई जिज्ञासा है, बालक के मन में कोई प्रश्न आया, तो बालक के उस प्रश्न का जवाब देना है। अब यहाँ ये बिल्कुल आवश्यक नहीं होता। कई बार आप देखेंगे घर में, परिवार में बच्चे ने कोई ऐसा प्रश्न पूछा, जैसे मान लीजिए बच्चा यही प्रश्न पूछता है कि आप कब मरेंगे, या आपने देखा होगा अधिकांशतः आपने ये प्रश्न सुना होगा कि मैं कहाँ से आया, मुझे कौन छोड़ के गया। तो बच्चे को कई बार कहते हैं कि तुम्हें परी छोड़ के गई थी, तुम्हें भगवान जी ने भेजा था। अब यहाँ ये बिल्कुल नहीं सोचना है कि हमने तो बच्चे को गलत जवाब दिया। यहाँ ध्यान केवल इस बात का रखना है कि बच्चे की जो जिज्ञासा थी उस जिज्ञासा शांत हुई कि नहीं, वो बच्चा जिज्ञासा उसकी संतुष्ट हुई या नहीं। इससे क्या होता है कि बालक के मन में जो भी प्रश्न आएंगे वो मुक्त भाव से अपनी जिज्ञासा को अभिव्यक्त कर पाएगा। वो एकदम बिना डरे, बिना किसी भय के, वो बिना किसी आघात के भय के या दंड के भय के वो अपने जो जिज्ञासा है उसको अभिव्यक्त कर पाएगा। इससे क्या होता है कि उसके आत्मविश्वास में वृद्धि होती है, बालक के आत्मसम्मान में वृद्धि होती है कि मुझे सुना गया, मेरे प्रश्न को किसी ने एकदम ऐसे नहीं कह दिया कि भैया फालतू की बात पूछ रहा है चुप रहो, ये नहीं, बहुत बोलता है चुप रहा करो किसी समय, ये नहीं कि मेरी बात सुनी गई, अर्थात मेरा सत्व है, मेरा अस्तित्व है, मेरी एंटिटी है। बात समझ आ गई? तो ये ध्यान रखना है कि बालक की जो जिज्ञासा है उस जिज्ञासा प्रवृत्ति को प्रोत्साहन दिया जाए। अब इसी जिज्ञासा प्रवृत्ति से जुड़ा हुआ एक बिंदु है, आपने देखा होगा कि बच्चे रचनात्मक होते हैं। हर बच्चा व्यक्तिगत भिन्नता के आधार पर हम बात करते हैं तो अलग है, हर बच्चे का वंशानुक्रम अलग हो सकता है, हर बच्चे की जो कुछ क्षमताएं हैं, जो जन्मजात क्षमताएं हैं, उसकी जन्मजात योग्यताएं हैं, वो अलग हो सकती हैं। जो मूल प्रवृत्तियां हैं, बेसिक इंस्टिंक्ट हैं, वो भी अलग हो सकती हैं। तो यदि कोई बच्चा रचनात्मक है तो ये ध्यान देना इस अवस्था में कि रचनात्मक प्रवृत्ति के विकास पर ध्यान देना है, बच्चे की रचनात्मक प्रवृत्ति को प्रोत्साहित करना है। तो एक बिंदु आप क्या लिख सकते हैं इसमें कि बाल्यावस्था में शिक्षा का स्वरूप कैसे हो, रचनात्मक प्रवृत्ति के विकास पर ध्यान, विकास पर ध्यान। और फिर एक वही बिंदु, नैतिक शिक्षा, नैतिक शिक्षा वाला बिंदु। बिंदु स्पष्ट हुआ यहां तक का। अब कुछ बात हम कर लेते हैं किशोरावस्था के बारे में। किशोरावस्था, यदि आप आयु के अनुसार जाएंगे तो आप सामान्यतः क्या कह सकते हैं कि 12 से 18 वर्ष। अब ये वर्गीकरण बाल्यावस्था में और किशोरावस्था में बालक बालिका वाला अलग अलग नहीं करना है, अभी केवल हम सामान्य अर्थों में समझ रहे हैं। इस अवस्था में जो अधिगम की अवस्था है इसको कहा जाता है कठिन काल है, कठिन काल है, कठिन काल, क्योंकि कई प्रकार के परिवर्तन बालक महसूस करता है। तो इस अवस्था में एक तो शारीरिक विकास के लिए शिक्षा दी जानी चाहिए, शारीरिक विकास के लिए शिक्षा। दूसरी बात यहां ध्यान रखना है, मानसिक विकास के लिए शिक्षा, मानसिक विकास के लिए शिक्षा दी जानी चाहिए। यहां एक बिंदु आपको अलग है, थोड़ा ध्यान रखना है, संवेगात्मक विकास, संवेगात्मक विकास। इसी वजह से इस अवस्था को जब हम अधिगम के दृष्टिकोण से बात करते हैं तो इसको कठिन काल कहा गया है, क्योंकि ये जो समय है 12 से 18 वर्ष वाला, इस समय में बालक संवेगात्मक रूप से, आप ये कह लीजिए कि चाहे सुखद संवेग हो या दुखद संवेग हो, उनकी अधिकता होती है, उनका आप ये कह लीजिए कि एकदम वो चरम पर पहुंचते हैं। तो अधिगम प्रभावित ना हो इसके लिए आवश्यक है कि बालक संवेगात्मक रूप से विचलित ना हो। बात समझ पाए? और इस अवस्था में जो संवेग है, संवेगों की अधिकता होती है। क्यों? क्योंकि इस अवस्था तक बालक को अपने संवेग नियंत्रित करने की क्षमता प्राप्त नहीं होती, वो अभी तक अपने संवेगों को नियंत्रित करने में सक्षम नहीं है। बात समझ पाए? आप अनुभव करेंगे <clears throat> किसी बिंदु को लेकर एक बालक बहुत ज्यादा उत्साहित हो सकता है, एक बालक बहुत ज्यादा उत्साहित हो सकता है। उसी बिंदु को लेकर यदि उसी बात, जैसे मान लीजिए बालक ने कक्षा में बहुत बेहतर प्रदर्शन किया, शिक्षक द्वारा सम्मानित किया गया, अब बालक क्या हुआ, एकदम उछलता कूदता घर गया और घर जाके उसने माता पिता से वही बात, आप समझिए किस उत्साह के साथ बताई होगी। क्यों वो इतना अति उत्साहित क्यों है? संवेगों की वजह से। सुखद संवेगों का अनुभव कर रहा है और संवेग एकदम कहाँ है, चरम पर है। अब जब वो माता पिता को ये बात बताएगा तो माता पिता उस स्तर पर संवेग अनुभव नहीं कर पाएंगे। बात समझ पाए? तो इस अवस्था में बालक का अधिगम वास्तविक अधिगम हो, कक्षा के दौरान ये जिम्मेदारी होती है शिक्षक की कि बालक संवेगात्मक रूप से विचलित ना हो।
जैसे ही बालक कक्षा में संवेगात्मक रूप से विचलित हुआ तो उसके द्वारा किया गया अधिगम वास्तविक अधिगम नहीं होगा। और यदि बालक के द्वारा किया गया अधिगम वास्तविक अधिगम नहीं है, इसका अर्थ होगा सहज ही कि शिक्षक का जो शिक्षण कार्य है वो भी प्रभावी नहीं है, वो भी वास्तविक नहीं कहलाएगा। बात समझ पाए? इसलिए क्या होता है कि कक्षा के दौरान यह शिक्षक की जिम्मेदारी अधिक होती है कि बालक संवेगात्मक रूप से विचलित ना हो। बिंदु स्पष्ट हुआ होगा यहां तक का। तो किशोरावस्था में शारीरिक विकास के लिए शिक्षा दी जानी चाहिए, मानसिक विकास के लिए शिक्षा दी जानी चाहिए, संवेगात्मक विकास के लिए शिक्षा दी जानी चाहिए। एक बिंदु यहां हम कहेंगे सामाजिक विकास के लिए भी। इस अवस्था में शिक्षा का स्वरूप कैसा होना चाहिए, तो उसको सामाजिक विकास के लिए भी शिक्षा दी जानी चाहिए। साथ ही हम कहेंगे धार्मिक और नैतिक शिक्षा, धार्मिक और नैतिक शिक्षा। फिर व्यक्तिगत भिन्नता वाला प्रश्न यहां भी आएगा। व्यक्तिगत भिन्नता के अनुसार बालक के पास जो कुछ क्षमताएं हैं, कक्षा में उपस्थित सभी विद्यार्थी एक क्षमता के नहीं होते। सामान्यतः मैंने आपसे कहा है कि सामान्यतः तीन स्तर देखने को मिलते हैं, एक प्रखर बुद्धि के विद्यार्थी, एक सामान्य बुद्धि के विद्यार्थी, एक औसत से कम बुद्धि के विद्यार्थी। तो प्रखर, औसत और औसत से कम। अब इन तीनों की <clears throat> अपने उन मानसिक क्षमताओं के, मानसिक योग्यताओं के अनुसार शिक्षा से आवश्यकताएं भी अलग-अलग होंगी, प्रभावित होंगी। वही प्रखर बुद्धि का विद्यार्थी, उसको एक बार यदि शिक्षक ने कोई बात समझाई, उसको आसानी से समझ में आ गई और वो उसको लंबे समय तक के लिए याद रख सकता है, ध्यान रख सकता है। वहीं जो औसत बुद्धि का विद्यार्थी है, हो सकता है उसको दो बार बतानी पड़े। जो औसत से कम बुद्धि का विद्यार्थी है, हो सकता है उसको तीन बार या चार बार बतानी पड़े। बात समझ पाए? तो इस अवस्था में यह ध्यान रखना है कि व्यक्तिगत भिन्नता के अनुसार शिक्षा दी जानी चाहिए। व्यक्तिगत भिन्नता के अनुसार शिक्षा। अच्छा, यहाँ जब व्यक्तिगत भिन्नता को ध्यान में रखते हैं शिक्षक, तो इससे क्या होता है, बालक के आत्मसम्मान में भी वृद्धि होती है, बालक के आत्मविश्वास में भी वृद्धि होती है। कारण उसका क्या है, जैसे बालक को एक बार में समझ में नहीं आया तो शिक्षक उसको दोबारा समझा सकते हैं। शिक्षक ये कभी नहीं कहेंगे अरे तुम्हें तो लेट समझ में आता है, तुमको एक बार में इतनी आसान चीज समझ में ही नहीं आई, बताओ। इससे क्या होता है, यदि ऐसा हुआ यदि उस विद्यार्थी के साथी समूह ने किसी ने ये कह दिया कि इसको एक बार में चीजें समझ नहीं आती, और इस अवस्था में बालक होते भी ऐसे हैं कि वो क्या करेंगे, एक दूसरे की खिंचाई भी करते हैं। भाई जो मित्र समूह होगा, जो कक्षा के साथी होंगे, वो एक दूसरे की खिंचाई भी करते हैं, तेरा साबुन स्लो है क्या, बात समझ पा रहे हैं आप यहाँ तक की। तो इससे क्या होता है, इससे बालक के अंदर एक धारणा बैठ जाती है कि मुझे तो जल्दी से समझ में आएगा नहीं। जैसे आपने कई विद्यार्थियों को ये कहते सुना होगा, या मुझे ना अंग्रेजी समझ में ही नहीं आती। कुछ को आपने सुना होगा मुझे ना गणित समझ में ही नहीं आता। ये हुआ कैसे है, ये धारणा कैसे बनी कि मुझे तो ये विषय समझ में आता ही नहीं। इसका अर्थ हुआ कि अब उन्होंने धारणा बना ली कि मैं कितना भी प्रयास कर लूं ये मुझे समझ में नहीं आएगा, यानी कि उनके आत्मविश्वास में कमी आ गई। बात समझ पा रहे हैं आप यहां तक की? तो व्यक्तिगत भिन्नता के अनुसार शिक्षा दी जानी चाहिए। किशोरावस्था की महत्वपूर्ण शिक्षा का स्वरूप है, बिंदु महत्वपूर्ण है। बात समझ आ गई। अच्छा, एक बात आपको और ध्यान रखनी है, अधिगम के दृष्टिकोण से ये अवस्था कठिन काल है। कठिन काल क्योंकि बालक शारीरिक परिवर्तन महसूस कर रहा होता है, साथ साथ सारी चीज जुड़ी हुई हैं, संवेगात्मक चीजें भी जुड़ी हुई हैं, मानसिक परिवर्तन भी जुड़े हुए हैं, कई सारे परिवर्तन वो अनुभव कर रहा होता है। इस अवस्था में जाकर बालक भविष्य को लेकर एक निश्चितता की भावना से नहीं होता, वो अनिश्चित होता है, क्या करना है, आगे चलकर क्या करना है, ये कई सारे विचार साथ साथ चल रहे होते हैं। दूसरी बात आप देखेंगे इसी अवस्था में चूंकि संवेगात्मक रूप से वो भाव विभोर है, आप ये कह लीजिए संवेगों की अधिकता है, उसको जो विपरीत लिंग है उसके प्रति आकर्षण भी होगा, उसके प्रति आकर्षण भी होगा, तो वो कहीं मन में उसके एक प्रेम की भावना भी जागेगी किसी को लेकर, वो सारे बिंदु भी चल रहे हैं। तो यहाँ शिक्षा के स्वरूप में ये बहुत महत्वपूर्ण है और वर्तमान के लिए तो बेहद आवश्यक है कि इस अवस्था के बालक को यौन शिक्षा की आवश्यकता है, यौन शिक्षा की आवश्यकता है। बात समझ पाए? इस समय बालक को सहानुभूतिपूर्वक व्यवहार की आवश्यकता होती है। जैसे बालक इस समय यदि किसी को लेकर, किसी भी एक व्यक्ति को लेकर उसके मन में कुछ बिंदु चल रहे हैं, कुछ भाव उमड़ रहे हैं उस व्यक्ति के लिए, तो उसकी इस इच्छा को सप्रेस करने की आवश्यकता नहीं है। उसको उस चीज के फायदे नुकसान बताने की आवश्यकता है, उसको ये समझाने की आवश्यकता है कि तुम्हारा दोष नहीं, ये ये आयु वर्ग की विशेषता है, ये इस आयु की विशेषता है, क्योंकि जो परिवर्तन आप देख रहे हो, जो शारीरिक परिवर्तन है या संवेगात्मक रूप से वो बहुत विचलित है, तो ये इस आयु की वजह से है, ऐसा होता है।
बात समझ पे? ऐसा नहीं कि तुमने कितना घृणित कार्य कर दिया, इससे क्या होगा? इससे वो आत्महीनता की भावना, वो जो ग्लानि की भावना है वो उसके अंदर पैठ बनाएगी। और यही जो आत्महीनता की भावना है, व्यक्ति को अपने स्तर पर आत्मविश्वास की भावना होनी चाहिए, बाकी चाहे कोई जो कुछ कहे। बात समझ पाए? तो इस अवस्था में जाकर ये शिक्षक की जिम्मेदारी अधिक होती है। साथ ही साथ शिक्षक के अलावा जो अभिभावक है, परिवार के सदस्य है, उनकी जिम्मेदारी भी अधिक होती है, क्योंकि वो इस पड़ाव को पार करके गए हैं। उन्हें पता है कि इस आयु वर्ग में ये परिवर्तन स्वाभाविक है। बात समझ आ गई? यानी कि उसने कोई भी यह ऐसा कार्य नहीं किया जो घृणित है या जो अनोखा काम उसने कर दिया, ऐसा नहीं है। बस उसको करना क्या है, उसके आत्मसम्मान को ठेस ना लगे, उसका आत्मविश्वास कम ना हो, उसमें आत्महीनता की भावना, ग्लानि की भावना घर ना करे, और साथ ही उसको क्या कर देना है, अधिगम की सही दिशा में मोड़ना है। बिंदु स्पष्ट हुआ यहां तक का? तो ये हम कह सकते हैं सरल शब्दों में कि किशोरावस्था में कुछ शिक्षा के स्वरूप हो जाएंगे जिनको ध्यान रखना होता है। इसमें आप ये भी कह सकते हैं, व्यक्तिगत भिन्नता को जब ध्यान में रखेंगे तो उपयुक्त शिक्षण विधि का प्रयोग करना चाहिए। उपयुक्त शिक्षण विधि यानी कि जिस शिक्षण विधि से बालक सीखने में सहज है, उन शिक्षण विधियों का प्रयोग किया जाना चाहिए जिनमें बालक केंद्र में हो, जिनमें वो बालक केंद्र में हो, वो बालक जिन विधियों के माध्यम से अपने अधिगम को वास्तविक अधिगम या प्रभावी अधिगम बना पाता है, उन विधियों के माध्यम से, उन पद्धतियों के माध्यम से शिक्षण कार्य संपादित किया जाए। बिंदु स्पष्ट हुआ? तो हमें अपनी इस परीक्षा को ध्यान में रखते हुए शैशवावस्था में शिक्षा का स्वरूप, बाल्यावस्था में शिक्षा का स्वरूप और किशोरावस्था में शिक्षा का स्वरूप ये ध्यान रखना चाहिए। आप भावी शिक्षक होंगे तो आपको ये सारे बिंदु ध्यान रखने हैं। बात समझ आ गई यहाँ तक की? मैं ये उम्मीद करता हूं कि विभिन्न अवस्थाओं में शिक्षा के स्वरूप को लेकर एक सामान्य समझ आपकी बनी होगी, कुछ नया आज आपने अवश्य ही सीखा होगा। आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं आपसे किसी अगली क्लास में। Till then bye bye, have a nice day.